अब एक तरफ क्राइम ब्रांच और E.D. आक्शन में हैं तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी आम आदमी पार्टी पर हमलावर है बीजेपी नेता मंजिंदर सिंग सिर्सा ने कहा है कि E.D. से ध्यान हटाने के लिए आम आदमी पार्टी ने ये आडंबर रचा है अब तक अतीशी जी भी अर्विंद केजरिवाल जी कितना कह रहे थी हमारे पास सबूत हैं हमारे साथ हैं मेले खरिदने की कोशिश की जा रही है अब जब दिल्ली पुलीस बीजेपी की कंप्लेट के उपर सबूत मांग रही है क्राइम ब्राच के लोग पहले अर्विंद केजरिवाल जी के घर गए तो अर्विंद केजरिवाल जी घर छोड़ कर भाग गए अब पता चला है कि क्राइम ब्राइच वाले अतिशी जी के पास गए कि भेन आपी सबूत दे दीजिए आपी वो नंबर दे दीजिए जिसने फोन किया हम उसको ढूंड कर लाएं उसके उपर मुकदमा दर्च करें उसको जेल में डालें जो तुमारे हमेले को खरीदना चाहत है अब वो भी गाइब हो गई क्योंकि ना कोई खरीदने वाला था ना कोई बिकने वाला था एडी से द्यान हटाने के लिए यह एक अडंबर रचा गया था जिसके अंदर अतीशी जी और अर्विंद के जो खुदी फस गए हैं अब क्राइम ब्राइच से डरते भाग रहे हैं कि हमारे पास तो सबूत नहीं है अब एममेलों को फोन कर रहे हैं मुझे बता लगा कि तुम कहा दिना मुझे फोन आया था किस नंबर से फोन आया यह सबूत तो देना पड़ेगा नई तो कारवाई होगी नकली और जूठी बात करने के चक्कर में आपको भी इस मुकं तो बीजेपी निता हरीश खुराना ने कहा है कि अगर अरविन केजरिवाल ने जूट बोला है तो जवाब देना पड़ेगा हरीश खुराना ने कहा कि आरोप लगाकर केजरिवाल भाग नहीं सकते हैं जूट बोला है तो उसका जवाब तो देना पड़ेगा चाहे वो आतिशी हो चाहे वो अर्विंद केजरीवाल हो अपनी चलने वाला कि आप आरोप लगा और भाग जाओ आपने अगर आरोप लगा है तो सबूत तो देने पड़ेंगे ये बात तैह है जिस परकार से आपने भारती जनता पार्टी के ओपर आतिशी जी ने भी और अर्विंद केजरीवाल जी ने भी आरोप लगाया कि भारती जनता पार्टी के लोग आम आदी पार्टी के अमेले को खहिदना चाहते हैं और लोटस टू करना चाहते हैं लोटस वन में भी आपने यह आरोप लगाया और जो व्यक्तिक खईद रहे हैं भारती जन्ता बार्टी के जो उनके नाम बता दीजे अब नहीं चलने वाला अब तो आपको नाम बताने होंगे अन्यता कानून का सामना करना होगा